प्यारे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों इस वीडियो में हम DDC group C के Study Plan और Syllabus और साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि किन छात्रों की परीक्षा 1 अगस्त 2021 को शेड्यूल की गई है और जो मैसेज आ रहा है डीडीसी के तरफ से यानी कि delhi district court के तरफ से, उसका भी एनालिसिस करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, वरना आपका कन्फ्यूजन बना रहेगा और आप लोग बार-बार कमेंट करके एक से दूसरे चैनल पे पूछते रहेंगे। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपके अपने तैयारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हर एक मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं आज से आप लोगों के लिए फास्ट रिवीजन क्लासेस शुरू करने वाला हूं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आप लोगों का रिवीजन जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से हो सके। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और सबसे पहले हम देखते हैं नोटिफिकेशन को, ठीक है, जो कि, अ, delhi district court की तरफ से आया था। उसमें हम बहुत सारी चीज़ों को जानने की कोशिश करेंगे और जो मैसेज आया है उसका भी एनालिसिस करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले हम pdf को देखते हैं। तो दोस्तों ये है वो नोटिफिकेशन जो डीडीसी की तरफ से जारी किया गया था। यहाँ पर देखिए तीन तरीके के पोस्ट आपको दिखाए गए हैं ए फाइव में, ठीक है, ए फाइव ए और ए फाइव बी और ए फाइव सी। ठीक है, ए फाइव ए में पियोन, ऑर्डिनरी डाक पियोन है और ए फाइव बी में चौकीदार है, ए फाइव सी में स्वीपर सफाई कर्मचारियों का है। ठीक है, और ए सिक्स में आपका प्रोसेस सर्वर का है। ठीक है, जो मैसेज आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैसेज में किसकी बात की गई है, मैसेज में ए फाइव की बात की गई है। ठीक है, यानी कि ये जो एग्ज़ाम अभी जो शेड्यूल किया गया है वो आपका पियून और डाक पियून और उसके साथ चौकीदार और स्वीपर सफाई कर्मचारियों का किया गया है। ठीक है, और इसके साथ अगर हम प्रोसेस सर्वर की बात करें तो अभी ए सिक्स का, अ, यानी कि प्रोसेस सर्वर का जो एग्जामिनेशन है वो शेड्यूल नहीं हुआ है। ठीक है, हालांकि जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आएगा बिल्कुल हम कुछ भी क्लियर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता है तब तक हम कुछ भी नहीं कह सकते हैं। मैसेज आ रहा है, ये बात सत्य है कि लोगों के पास मैसेज जा रहा है, इसका मतलब कि एग्जामिनेशन शेड्यूल हो चुका है। ठीक है, ये भी हो सकता है कि जो 28/2/2021 को जो लोग एग्ज़ाम देने से रह गए थे उनका ये शेड्यूल हुआ हो, उसके बाद प्रोसेस सर्वर का होगा या फिर प्रोसेस सर्वर का भी अभी साथ ही में हो जाए। ठीक है, तो आप लोग, आ, बिल्कुल अपनी तैयारी करते रहिए, आप लोग बिल्कुल भी मत चूकिएगा, अपनी तैयारी करते रहिए। सभी लोग मान के चलिए कि मेरा जो एग्ज़ाम है वो 1 अगस्त को ही होना है, जिनका हो गया था वो लोग भी और जिनका नहीं हुआ था वो लोग भी। ठीक है, क्योंकि नोटिफिकेशन ऐसा कुछ आया नहीं है जिसमें ये बताया गया हो कि किन लोगों का एग्ज़ाम होना है और किन लोगों का एग्ज़ाम नहीं होना है। जैसे जैसे मैसेज पहुंच रहा है लोगों को, अंदाज़ा लगा रहे हैं लोग कि किसका होना है किसका नहीं होना है। ठीक है, तो आप लोग ये मान के चलिए कि आप लोगों का भी एग्ज़ाम होना है, ठीक है। आप लोग ये मान के चलिए, अपनी तैयारी भी करते रहिए, ठीक है। बाकी 27 को जब एडमिट कार्ड जारी होगा तो उसमें उसमें सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होता है उसमें भी आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलिए अब हम इसके बाद बात करते हैं syllabus की। तो अब हम syllabus को देख लेते हैं। syllabus में क्या है कि syllabus में आपके चार सब्जेक्ट हैं, इंग्लिश है, हिंदी है, जनरल नॉलेज है और उसके साथ साथ जनरल नॉलेज के साथ ही करंट अफेयर्स भी उसी में इंक्लूड होगा, साथ ही अरिथमेटिक मैथ है, ठीक है, मतलब कि अंक गणित है, ठीक है। तो इंग्लिश में आप देखिए यहाँ पर 25 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, 25 नंबरों के लिए, और हिंदी में भी 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 अंकों का होगा। General knowledge including to current affairs 25 questions होंगे 25 नंबरों के लिए, ठीक है। और अंक गणित यानी कि अरिथमेटिक के लिए 25 क्वेश्चंस होंगे 25 नंबरों के लिए। टोटल 100 अंकों का ये पेपर होगा, आपको टाइम मिलेगा 2 घंटे का, ठीक है। और जो पीडब्ल्यूडी वाले हैं, हैंडीकैप्ड वाले जो स्टूडेंट हैं, उनको 160 मिनट का टाइम मिलेगा, ठीक है, 40 मिनट एक्स्ट्रा समय उनको मिलेगा। इसमें दोस्तों नेगेटिव मार्किंग भी है, आपको ध्यान रखना है, आपको तुक्का नहीं लगाना है, जो क्वेश्चंस आपके आते हों उन्हीं को आपको टिक करना है, ठीक है। इसमें जो नेगेटिव मार्किंग है 0.25 मार्क्स है, ठीक है, प्रत्येक रॉन्ग आंसर के लिए, ओके। प्रत्येक गलत आंसर के लिए आपको 0.25 मार्क्स से आपको पेनल्टी भरना पड़ेगा, यानी कि चार क्वेश्चन आप लोग गलत करते हो तो एक सही वाले का भी अंक काटा जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं Study Plan के, ठीक है। Study Plan को हम लोग देखते हैं क्या है Study Plan में और किन चीज़ों को हमको तैयार करना है और कितने दिनों में हमको तैयार करना है, ठीक है। चलिए, तो ये है हमारा Study Plan, आपको किस तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है। आपको 10 दिन का समय मिला हुआ है, 10 दिन से भी कम का मान के चलिए, तो आपको प्रत्येक सब्जेक्ट से आपको कैसे कैसे किस किस टॉपिक को, बहुत ही मतलब सिलेक्टेड टॉपिक है उन्हीं को आपको पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हिंदी में सबसे पहले हम देखते हैं, तो हिंदी में आपको वर्णमाला देखना है, वर्तनी देखना है और आपका संज्ञा देखना है। यहाँ पे कुछ गलत लिख गया है, ठीक है, संज्ञा देखना आपको। तो यहाँ पर आप एक दिन में 3 चैप्टर को आप क्लियर कर सकते हो, ठीक है, वर्णमाला, वर्तनी और संज्ञा को, ठीक है। उसके बाद आप शब्दभेद और तत्सम तद्भव को भी देख सकते हैं, उपसर्ग और प्रत्यय को भी आप लोग 1 से 2 दिन के अंदर और पर्यायवाची शब्दों को भी आप लोग एक दिन में देख सकते हैं, ठीक है। इसके साथ आप विलोम शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द और ये, ये दो, दो, दो चैप्टर जो हैं एक दिन में आप कंप्लीट कर सकते हैं। हिंदी भाषा का जो इतिहास है उसे एक दिन में आप कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ वाक्य शुद्धि और वाक्य भेद, इनको आप एक दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। लोकोक्तियों को आप और मुहावरों को आप एक दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये 1, 2, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात दिन में आपका जो हिंदी का है कंप्लीट कर सकते हैं इन सबको, ठीक है। आपको एक एक दो दो घंटा यहाँ पर देना पड़ेगा। उसके बाद आप यहाँ पे आइए, इंग्लिश वाले में देखते हैं हम लोग। इंग्लिश वाले में क्या है, आर्टिकल्स एंड नाउन है, ठीक है। आपको क्योंकि आप लोगों ने पहले ही तैयारी कर रखा है, आप दस दिन में बिल्कुल आ, उस सब्जेक्ट के मास्टर नहीं बन पाएंगे। आपको क्या करना है, रिवीजन करना है, ठीक है। आपको क्या करना है, यहाँ पे रिवीजन करना है, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है वो हाई स्कूल लेवल का है, जो क्वेश्चन का लेवल होगा वो भी डाउन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आर्टिकल्स नाउन पे आ जाते हैं इसको, और प्रोनाउन प्रीपोजिशन वगैरह है, इसको आप एक दिन में देख सकते हैं, ठीक है। अब कॉमन एरर को भी आप एक दिन में देखिए, ठीक है। बाकी यहाँ पर आप दस दिन पूरा लगाइए, एक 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 उसमें आप एक एक दिन लगा सकते हैं, ठीक है। और जो ज़्यादा सरल लगे उसमें आप एक दिन में दो दो चैप्टर को भी कवर कर सकते हैं। तो छः से सॉरी आठ से नौ दिन में आप यहाँ पे इसको कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। मैं भी आपका हेल्प करूँगा इसमें, इनको कंप्लीट कराने में। यहाँ पर आप अंक गणितीय गणित में आ जाइए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सरलीकरण है, संख्या पद्धति है, प्रतिशतता है, इन सबको आप एक एक दिन में टारगेट रखिए, ठीक है। यानी कि हर एक सब्जेक्ट के लिए आप लोग दो दो घंटा निकालिए और सबको आप लोग एक एक दिन में कंप्लीट करते रहिए एक एक चैप्टर को। और लास्ट दिन जो बचेगा आपको, ठीक है, लास्ट दिन में आप लोग केवल क्या करिएगा, उस पन्ने को जिस पे आपने प्रैक्टिस किया है, जहाँ पर आपने नोट किया है या फिर जिस वीडियो को आपने देखा है, तो उसको फास्ट मोड में लगा के आप एक सरसरी नज़र से देख के जाइएगा, ठीक है। या फिर ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आप नहीं देखना चाहते हैं, दिमाग में उथल पुथल हो जाता है, तो आपको क्या करना है, बिल्कुल भी उस दिन एक दिन पहले आप मत पढ़िए, ठीक है। माइंड को शांत रखिए, आप एग्ज़ाम के लिए तैयार करिए, अपने आप को प्रिपेयर करिए, अपना हेल्दी फूड लीजिए, ठीक है। और इसके बाद आपका जीके और करंट अफेयर्स का जो पार्ट बचता है, जीके का भी लेवल जो है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड नहीं आने वाला है, ठीक है। ये हाई स्कूल लेवल का एग्ज़ाम है तो उसी हिसाब से आपका जीके भी आएगा। जैसे कि सब विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, ठीक है, विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है, ठीक है, या विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है। और इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। जीके का तो आ, कुछ भी लिमिट नहीं होता है, ठीक है। और उसके साथ आप आपको तैयार करना है करंट अफेयर्स को। करंट अफेयर्स आप कम से कम पाँच महीने पीछे का ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। और बहुत ही हार्ड वाला करंट अफेयर्स नहीं, आपको सबसे पहले तो मुख्यमंत्रियों का और राज्यपालों का नाम वो देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट में मैंने डाल रखा है, उसको आप देख सकते हैं, ठीक है, अभी करंटली है, ठीक है। कोविड से संबंधित प्रश्नों को देखिएगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसका भी मैं वीडियो बना के दे दूंगा आप लोगों को, वहाँ से देखिएगा, ठीक है, कोरोना वायरस से संबंधित प्रश्नों को। तो इस तरीके से आप अपनी तैयारी को अंजाम दे सकते हैं और अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं delhi district court group C के लिए, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये Study Plan जो है आप लोगों को समझ में आया होगा, syllabus जो है आपके दिमाग में भर गया होगा कि क्या हमको पढ़ना है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में आपके फास्ट रिवीजन वाली क्लास में, ठीक है। तो फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप लोगों तक पहुँचे, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।